अनुपमा के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि यशदीप अनुपमा से पूछता है कि क्या वो खुद पर यकीन नहीं करती, तो अनुपमा बोलती है कि हाँ करती हूँ, लेकिन कभी-कभी बहुत कमज़ोर पड़ जाती हूँ। वो बोलती है कि उसने अनुज की कोई भी पिक्चर अपने पास नहीं रखी ताकि वो कमज़ोर ना पड़े। वो इस रिश्ते को बहुत पहले ही तोड़ चुकी है। तो यशदीप अनुपमा को समझाता है कि उसे अनुज से एक बार बात करनी चाहिए। वहीं अनुज अनुपमा और यशदीप के बारे में सोचता है। आद्या अनुज से बोलती है कि प्लीज़ बिग डे को स्पॉइल नहीं करना अनुपमा की वजह से। आद्या अनुज से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन अनुज आद्या से बात करने से मना कर देता है, वो उससे बात नहीं करता। तो आद्या बोलती है कि उसको Shruti के बारे में बात करनी है। तो अनुज बोलता है कि हाँ बोलो, क्या बात करनी है। आद्या बोलती है कि अनुज Shruti के फेवर्स को भूल गया है। वो उससे बोलती है क्या उसे Shruti का बर्थडे याद है? क्या वो Shruti के बर्थडे का प्लान बनाएगा या उसे कोई सरप्राइज़ देगा? अनुज ये बात सुन के शॉक हो जाता है। उधर अनुपमा यशदीप से बोलती है कि अब वो भागना नहीं चाहती। उसने बहुत कोशिश की इस रिश्ते को बचाने की, लेकिन उसे बदले में सिर्फ दर्द ही मिला। उसे सेल्फिश बोला गया। अब वो किसी भी तरह के रिश्ते में नहीं आना चाहती और वो बोलती है कि वो अनुज से बहुत प्यार करती है। तो यशदीप अनुपमा को अनुज से मिलने के लिए बोलता है। वहीं अनुज आद्या को तमीज़ से बात करने के लिए बोलता है और उससे बोलता है कि उससे मिसबिहेव ना करे। आद्या अनुज से बोलती है कि Shruti का बर्थडे स्पेशल बनाओ। वहीं अनुपमा यशदीप से उसकी लव लाइफ के बारे में पूछती है तो यशदीप बताता है कि वो किसी से बहुत प्यार करता था। यशदीप अपना पास्ट शेयर करता है अनुपमा से। आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुपमा यशदीप से पूछती है कि क्या जो वो कर रही है वो सही है। यशदीप अनुपमा को कॉन्फिडेंट रहने के लिए बोलता है। अनुपमा अनुज से मिलने का डिसाइड करती है। वहीं Shruti अनुज को ढूंढ रही होती है। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए Mestarlet Entertainment.